अब आगे भी मजा आने चाहिए। देखो मैं बार बार क्यों चीज़ें ऐड कर रहा हूँ, ऐसी चीज़ें जो आपको लग रहा है कि मज़ा आ रहा है। देखो पढ़ते पढ़ते पढ़ाई करना मज़े का काम है, ठीक है। और इस मज़े के काम में अगर आप काम करते वक्त आपको लग रहा है भाई बोर, ठीक है, तो आपको मूवी देखते वक्त आपको बोर बिल्कुल नहीं लगता, यस या नो। तो उसी प्रकार से जब पढ़ रहे हैं ना तो इसको भी एक मूवी की तरह है आप समझो। यहाँ जो चल रहा है वो क्या है, एक स्टोरी है। हम मैं तो अपनी कोई कहानी बता तो नहीं रहा हूं आपको, चीजें जो मैं बता रहा हूं वो बेसिकली एक स्टोरी ही तो है। एक किसी ने एक्सपेरिमेंट किया वो एक स्टोरी है। जब हम कोई एक्सपेरिमेंट पढ़ते हैं तो हम बोलते हैं ना कि भाई सबसे पहले उस वो बंदा, जैसे कि हम डी एन ए की खोज की बात करते हैं तो डी एन ए की कैसे खोज हुई थी, वॉटसन एंड क्रिक ने किया था। उन्होंने D N A D N A diffraction pattern को, एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न को जो विल्किंस और फ्रैंकलिन ने दिया था, उस चीज़ को वो लोग स्टडी कर रहे थे। उससे पहले उन्होंने एक जो उनकी रियल की स्टोरी लोग बताते हैं कि वो क्या एक रास्ते से जा रहे थे और उसी वक्त वो डिस्कशन कर रहे थे कि डी एन ए का स्ट्रक्चर क्या हो सकता है। रास्ते में एक चौक आया, जैसे हमारे यहाँ होता है चौक आता है, इधर से ये चौक आ गया, हम जैसे बोलते हैं ना नेहरू चौक, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू चौक, अग्रसेन चौक, शिवाजी चौक, तो उसी तरीके से उनके वहाँ भी एक चौक आया। अब वहाँ पास से चार रास्ते जा रहे थे, सिंपल से इस तरीके से। तो उसके बीच में जब लोग पहुंचे तो वो बोले कि यार डी एन ए क्या इस चौक की तरह हो सकता है? तो दिमाग में आया भाई क्यों नहीं हो सकता, आज तक किसी ने विजुअलाइज नहीं किया। बाद में जब उन्होंने इसके ऊपर रिसर्च करना चालू किया, उन्होंने विल्किंस और फ्रैंकलिन, ठीक है, विल्किन और फ्रैंकलिन की एक उसी समय पे स्टडी थी उस चीज को जो उन्होंने सेम ईयर में ही पब्लिश किया था, ठीक है। कई वो लोग बोलते हैं भाई कि ये विल्किंस एंड फ्रैंकलिन का जो मॉडल था उसका चोरी है किया था इन्होंने, वॉटसन एंड क्रिक ने डी एन ए का पैटर्न देने के लिए, डी एन ए की हेलिक्स का मॉडल देने के लिए। बट एक्चुअल में मेरे हिसाब से ऐसा नहीं है, ठीक है। इन्होंने तो एक्चुअल में थोड़ी ना बताया विल्किंस एंड फ्रैंकलिन के डी एन ए का मॉडल ऐसा हो सकता है, इन्होंने तो एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न को समझाया था, ठीक है। दो अलग अलग चीजें, एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न अलग है किसी चीज का और दूसरा डी एन ए का मॉडल अलग है। इनकी स्टडी जरूर इससे रिलेटेड है कि जो एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न है उससे ये निष्कर्ष आ रहा था कि डी एन ए का मॉडल इस चौक की तरह हो सकता है। बाद में further research Watson and Crick ने भी किया है। बाद में कई इल्जाम लगे उन दोनों को, फिर अपना नोबेल प्राइज जो था वो विल्किन एंड फ्रैंकलिन के साथ शेयर करना पड़ा कि भाई क्रेडिट इन्हें भी दो, गवर्नर ने बोला भाई, तो बात अलग है। तो जो मैं ये सारी चीजें बता रहा हूँ ये एक स्टोरी ही तो है, हाँ? ये एक मूवी की तरह तो एक्साइटमेंट इसमें भी देखो, सबसे पहले उन लोग की बचपन गिरी है, चौक से जाना, फिर एक दिमाग में आइडिया स्टिक करना, फिर उसके लिए उन लोग रिसर्च किए, मेहनत किए, फिर मॉडल की खोज किए, और जब मॉडल की खोज कर दिए उस समय चालू हुआ क्लाइमैक्स। विल्किंस और फ्रैंकलिन आए, भाई तूने मेरे सामान चोरी किया है, उसके ऊपर केस किए, उन लोगों ने केस जीता, केस लड़ा, ठीक है, पूरी एक स्टोरी तो है, पूरी एक कहानी तो है, मूवी की तरह तो है। तो स्टडी भी उसी प्रकार की है, बस इसे आपको समझने का तरीके में बदलाव लाना है। ठीक है, चीज़ें कभी भी हार्ड हो ही नहीं सकती। हम मुझे भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो नहीं समझ आती है, तो क्या हम उस समझने के तरीके में बदलाव नहीं ला सकते? अगर मुझे फिजिक्स का कोई फॉर्मूला है या कोई वर्क है या फ्रैक्शन है या थर्मोडायनेमिक्स है, कुछ भी टॉपिक अपन कवर कर रहे हैं, वो टॉपिक अपन को समझ नहीं आ रहा है, तो क्या मुझे वो टॉपिक गलत है या मैं गलत हूं या मेरे समझने का तरीका गलत है या टीचर के समझाने का तरीका गलत है? तो आपको ये समझना होगा कि मेरे समझने का तरीका गलत है। टीचर समझा रहा है तो उसी में से अगर एक बच्चे को भी समझ आ रहा है तो टीचर गलत नहीं है, तब आप गलत हो और बाकी बच्चे गलत हैं क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि उनका बेसिक क्लियर नहीं है। तो आपको थोड़ा बेसिक क्लियर करना है, फिर समझना है, तो चीज़ें समझ आती हैं। कोई भी टीचर नहीं चाहेगा कि भाई उसका बच्चा गधा निकले। हर टीचर, मेरे क्लास में अगर कोई बच्चा पढ़ता है ना तो मुझे लगता है भाई कि वो बच्चा इंटरेक्ट करे, जब मैं कोई टॉपिक पढ़ा रहा हूँ तो उसके बीच से वो सवाल पूछे, ठीक है, उसके दिमाग में बहुत विचित्र विचित्र सवाल आए, तो तब एक्चुअल में समझ आता है कि बच्चे को समझ आ रहा है। अगर आप गुप्पे की तरह सुनते जा रहे हो, आपको चीज़ें समझ आ रही है पर उसके ऊपर आप क्वेश्चन नहीं उठा पा रहे हो, तो आपको एक्चुअल में चीज़ें रटा दी जा रही है। ये आपको समझना है। चीज़ों को समझना, चीज़ों को रटना दो अलग चीज़ें हैं, आपको दोनों में अंडरस्टैंडिंग पैदा करना होगा। क्योंकि मुझे चीज़ें समझ आ रही है तो मेरे अंदर दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए। देखो, किसी बच्चे को अगर कुछ कोई चीज़ समझ आती है ना तो उसके अंदर सबसे पहले क्वेश्चन आता है। अगर मैंने सिंपल सा एक टॉपिक लेते हैं, जैसे मैंने molecular basis of inheritance chapter चालू कर दिया, चैप्टर का जो टॉपिक था, चैप्टर का नेम था, उस चीज़ को नहीं समझाया कि वो बोल क्या रहा है। इस चैप्टर का नाम मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस ही क्यों रखा गया, अगर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन नहीं आया then पढ़ने का क्या मतलब है। बायोलॉजी हम पढ़ रहे हैं, बायोलॉजी का मतलब क्या है यार? बायोलॉजी एक ऐसी स्ट्रीम है जो स्टडी करवाती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, लिविंग सिस्टम की, लिविंग सराउंडिंग की स्टडी कराती है, उसे बायोलॉजी बोलते हैं। बायो बायो मतलब होता है लिविंग और लॉजी मतलब होता है स्टडी, यानी जो लिविंग की स्टडी कराए उसे बायोलॉजी बोलते हैं। तो आपको चीजें समझना होगा। फिजिक्स क्या है? फिजिक्स नेचर, उसके फिनोमिनास और उसके लॉस। देखो फिजिक्स दो अलग वर्ड से बना है, ये एक इटैली या ऐसी कुछ वर्ड होगा, चलो ठीक है। तो फिजिक्स जो वर्ड है वो अपने नाम में ही एक एक्सप्लेनेशन है, वो समझाता है कि नेचर में जो लॉज हैं, नेचर में जो चीजें हो रही है वो किस कारण से हो रही है, उसके पीछे का लॉ क्या है, उसके पीछे की फिनोमिना क्या है, यानी वो क्या चीजें समझा रही है। एक तो फिजिक्स एक सिस्टम को ले रही है, सिस्टम के अंदर क्या फंक्शन हो रहा है उस चीज को समझा रही है, उस फंक्शन के पीछे कौन सा नेचर का लॉ जुड़ा हुआ है उस चीज को। देखो हम फिजिक्स में क्या हर जगह लॉ ही लॉ तो पढ़ते हैं, हर जगह फॉर्मूले फॉर्मूले ही तो पढ़ते हैं। Formula is basically a form of law, ठीक है। तो नेचर की जो फिनोमिनास की स्टडी है उसे फिजिक्स बोलते हैं, जो हम एक्सप्रेस करते हैं in a form of laws. तो आपको जब चीजें सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हो तो सब्जेक्ट का मतलब मालूम होना चाहिए एट that and, तभी आपको मजा आएगा। देखो आप, हम और आपके समझने का तरीका अलग हो सकता है, सोचने का ढंग अलग हो सकता है, ठीक है, इन सभी में कोई दिक्कत नहीं है। बट एट that point आपको सिर्फ एक चीज़ याद रखना है कि मुझे और आपका एक आखिरी एंड है कि हम दोनों को ही चीज़ें समझ आनी चाहिए। मैं जो समझा रहा हूँ मैं आपको समझा पाऊँ, आप समझ रहे हो आपको समझ आए। सोचने का तरीका अलग हो, पढ़ने का तरीका अलग हो, मेरा और आपका स्टेटस अलग हो, आप बहुत अमीर हो मैं बहुत गरीब हूँ, ठीक है, सब कुछ अलग हो सकता है। But that at that point और आखिरी में आपको सिर्फ एक ही चीज़ मायने रखता है, मुझे समझाना है भाई, आपको समझना है, ठीक है। तो आपको पढ़ने के थोड़े तरीके में बदलाव लाना है। हम और और आप वैसे तो हमारे साथ पढ़े रहे हो तो पढ़ने के तरीके में बदलाव आने ही वाला है। तो इसकी स्माइल मारो यार, ठीक है, मैं अपनी खुद की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, हाँ, हम और आप अपने ब्रांड क्लासेस की तारीफ कर रहे हैं, ठीक है। ये ये मेरा नहीं है, ये आपके लिए क्रिएट किया गया है। एक्चुअल में कोई चीज़ मेरी है ही नहीं, ना ही कोई चीज़ किसी और की है। अगर मैं बोर्ड बोलूँ तो मैं बोल सकता हूँ ये फिजिकली ये बोर्ड मेरा है, but at that point digitally ये आपका है। मैं अपने लिए इसे यूज़ कर ही नहीं सकता, मैं सिर्फ आपके लिए यूज़ कर सकता हूँ। मैं अपने लिए क्या यूज़ करूँगा भाई, मैं इस बोर्ड में सोऊंगा नहीं, इस बोर्ड पे नहीं इसको चाटूंगा, हाँ हाँ आपके लिए यूज़, मैं इसमें रगड़ूंगा चौक, आपको समझाऊंगा, तो ये आपकी प्रॉपर्टी हो गई ना, क्योंकि ये आप इसमें पढ़ रहे हो, ये क्लासेस आपका है, ये चैनल आपका है, ठीक है, तो ये आपका है। अगर आप नहीं हो तो इसका कोई मतलब नहीं है, बोर्ड का कोई मतलब नहीं है, हमारे यूट्यूब चैनल का कोई मतलब नहीं है, हमारे ग्रुप का कोई मतलब नहीं है, हमारे इंस्टा का कोई मतलब नहीं है, मतलब हम जहां भी हमारी फैमिली है उसका कोई मतलब नहीं है अगर आप उसमें एक्टिव नहीं हो। तो चीज़ें आप और हमसे मिलती है, सॉरी, चीज़ें आप और हमसे मिल करके बनती है, इसमें अकेला मेरा होने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो चीज़ें समझना ज़रूरी है। वैसे बहुत समझा दिया यार <laughs> चलो ठीक है। एक स्माइल के साथ चीज़ें बहुत ज़्यादा इजी हो जाती हैं। जब भी आपको टफ लगे ना, tough situation, tough condition, always remember one thing that I can do it, ठीक है, I can do it, मैं कर सकता हूँ। एक स्माइल फेस में लाओ, जैसे आपके चेहरे में स्माइल आती है ना, तो आपका ब्रेन ब्रेन ना चकरा सा जाता है, भाई इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन और ये हंस कैसे रहा है, ठीक है, ये हंस कैसे रहा है। आपको ये चीज़ समझना है। अब उस समय आपका दिमाग सोचेगा भाई इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन है और इसमें ये हंस रहा है, मतलब ये इजी कंडीशन है। आपकी ब्रेन आपके लिए बनाई गई है, आप ब्रेन के लिए नहीं बनाई गए हो, चीज़ें समझो। तो इस ब्रेन के अकॉर्डिंग अपने को काम नहीं करना है, अपने को ब्रेन को अपने हिसाब से काम कराना है। ओके, बहुत सारे किस्से हैं लाइफ के, हम डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है। हाँ नहीं नहीं नहीं, आसान है, ओके चलो ठीक है। हाँ हाँ वो करा, एक चीज़ और हमने बोला था यार, पुराने आपको वो जो केमिस्ट्री वाले क्लासेस में जो जुड़ा होगा उसको मालूम होगा, हमने बोला था कुछ कैरेक्टर अपन डेवलप कर रहे हैं। फाइनली वो कैरेक्टर मैंने सोच लिया है, ठीक है। एक तो रियल की कैरेक्टर है उसमें से, चलो ठीक है, कभी और आगे बात करेंगे। हाँ आपके दिमाग में ये क्वेश्चन मैं सोच छोड़ के नहीं जा रहा हूँ, हम बकवास कर रहा था, जोक था यार। चलो ठीक है, हंसो, एक स्माइल मारो और आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये चीज़ें, ये वाला टॉपिक खत्म करके हम लेक्चर खत्म करेंगे, ठीक है। अगला लेक्चर स्टार्ट करेंगे फटाफट। हाँ इस सीरीज का पहले लेक्चर का चार पार्ट आएंगे लग रहा है आपके कारण, नहीं मेरे कारण। जब भी कोई गलती हो ना तो बोलो, गलती किसी और के कारण भी हो तो गलती बोलो मेरे कारण भी हुई है गलती, मैं उसे समझा सकता था, गलती वो ना करे। हाँ मैंने समझाया, उसने फिर भी गलती किया, then उस समय आपकी गलती नहीं है। एट that condition आपको ये देखना है कि मैं हर चीज़ अपने ऊपर नहीं लूँगा, मेरे हर जगह गलती नहीं होगी, और जहाँ मेरी गलती नहीं होगी मैं अपनी आवाज़ उठाऊंगा और वहाँ से निकलूंगा। ओके स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चीज़ें समझना ज़रूरी है यार, लाइफ में घर से बाहर नहीं निकलोगे तो आप दुनिया नहीं देखोगे, दुनिया नहीं देखोगे तो चीज़ें समझ नहीं आएगी। आप हाँ यार आपकी कंडीशन भी इसी प्रकार की है, पढ़ना है, ये करना है, वो करना है, तो एट हमारी एक दिमाग में एक चीज़ होनी चाहिए कि हम एक टाइम पे एक चीज़ पे फोकस रहेंगे, ठीक है। अभी जो मैंने बताया ना वो लाइफ से रिलेटेड है। देखो मेरी उम्र आपके बड़े भाई की तरह है, ठीक है, तो मैंने जो अपने लाइफ में फेस किया है, हाँ मेरी एज, लड़की कभी अपनी एज बताते हैं, अरे वो लड़कियों के ऊपर लागू होता है सर, अरे आप मत पूछो यार। चलो ठीक है, आपसे ना दस साल बड़ा हूँ, तीस के लगते हो, तीस के तो लगते नहीं हो। अरे तुम लोग सत्रह साल के होगे ना यार, सत्रह दस सत्ताईस, सत्ताईस साल का हूँ, लगता हूँ क्या? चलो ठीक है, ओके, चीज़ें समझना जरूरी है। अब देखो हम।